हाय गाइस, मेरा नाम अनीता है। जैसा कि आप जानते हैं, दीपावली नज़दीक आ रही है और लोगों ने इसकी तैयारी करनी शुरू कर दी है। ये दीपावली त्योहार सिर्फ पटाखों का नहीं है, जबकि पकवानों का भी है। तो आज हम पोहे से बनाएंगे नमकीन चूरा और ये बहुत ही टेस्टी है और खाने में लोग बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए बनाते हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे हमने 200 ग्राम पोहा लिया है, जिसे चूरा भी बोलते हैं। अब हमारी कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम तीन से चार मिनट तक इसको भूंज लेंगे धीमी आंच में। अभी ये अच्छी तरह से भुन गए हैं और हम इसको निकाल लेंगे। फिर हम रखेंगे एक पैन गर्म होने के लिए गैस के ऊपर। फिर हम डाल देंगे उसमें ऑयल, एक नपना। फिर डालेंगे सींगदाना यानी मूंगफली का दाना। मूंगफली के दाने को अच्छी तरह से हम भूंज लेंगे। फिर हम उसको निकाल
It's not a game.
फिर बचे हुए तेल में हम डालेंगे चने के दाल यानी डालिया। फिर उसके बाद हम डाल देंगे बारीक कटे हुए नारियल के टुकड़े। फिर डालेंगे हम किशमिश और काजू। फिर हम अच्छी तरह से इसको मिक्स करके भूंज लेंगे यानी फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह से। ये हो गया है, अब हम इसको निकाल लेंगे। तो चलिए हम सेम टू सेम पैन में बचे हुए तेल में हम डाल देंगे राई। राई यानी सरसों। अब हम इसको चटकने देंगे। जब ये चटक जाएगी तो हम डाल देंगे जीरा। फिर हम डाल देंगे ये लाल मिर्च कटे हुए। आप चाहे तो हरा भी डाल सकते हैं। और फिर हम डालेंगे ये करी पत्ता। आठ से नौ, दस, ग्यारह डाल देंगे। आप चाहे जितना भी डाल सकते हैं, आपके ऊपर है। फिर हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। फिर हम डाल देंगे उसमें हल्दी पाउडर एक से दो चम्मच छोटे। फिर डाल देंगे चाट मसाला और डाल देंगे नमक। नमक के बाद हम डाल देंगे हींग पाउडर। फिर हम उसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। तो चलिए अभी हम चूरा में मिक्स करते हैं जो सामग्री बना के तैयार किया था, आप देख सकते हैं। और हम डाल देंगे जो तड़का है, आप तड़का भी डाल देंगे इसमें इस तरह से। तो अभी ये बहुत गर्म है, इसलिए हम चम्मच से मिक्स कर रहे हैं। फिर ठंडा होने के बाद हम अपने हाथों से इस तरह से मिला लेंगे ताकि सब सामग्री मिल जाए और चूरा भी मस्त बन जाए, टेस्ट और यम्मी दिखे। तो हमारा चूरा बन के रेडी हो गया है। अब हम इसको प्लेटिंग कर लेंगे। आप चाहे तो बना के स्टोर कर सकते हैं एक महीना के लिए, और मेहमान आए तो उनको चाय के साथ मेहमान नवाजी कर सकते हैं और बच्चे लोग के साथ एंजॉय करिए।
सो गाइस kaisi lagi video? I hope अच्छी लगी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और video pasand aai हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। Thank you.